नमस्कार फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आप सबका gramin vikas mantralaya bharti 2021 में। फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख सकते हैं, इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो है आउट हो चुका है। इसमें जो है आपका किसी भी प्रकार का एग्जाम नहीं होगा। यह आपका जो सिलेक्शन प्रोसेस है केवल इंटरव्यू पे आधारित है, जो ये आपकी सीधी भर्ती रहेगी। फ्रेंड्स, अभी फटाफट हम आपको ले चलते हैं इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन की ओर। फ्रेंड्स, उससे पहले मैं आपसे क्लियर कर देना चाहता हूं। फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख सकते हैं, इसका जो ऑर्गेनाइजेशन है national rural infrastructure development agency है, और आपको जो है अप्लाई इसमें केवल ऑनलाइन करना है ईमेल के माध्यम से। आप घर बैठे अगर आपके पास अपना खुद का ईमेल आईडी है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। फ्रेंड्स, यह ऑल इंडिया कैंडिडेट्स इसमें अप्लाई कर सकते हैं, जैसा कि आपने थंबनेल में देखा था। और यह जो इसका सिलेक्शन प्रोसेस है केवल इंटरव्यू रहेगा, इसमें आपका किसी भी प्रकार का एग्जाम नहीं होगा। फ्रेंड्स, इसका जो जॉब लोकेशन है अक्रॉस इंडिया, आपको भारत के किसी भी राज्य में इसको जो है जॉब करने का मौका दिया जा सकता है। फ्रेंड्स, विभाग ने इसका जो है ऑनलाइन ईमेल आईडी अप्लाई करने के लिए भी आपको प्रोवाइड करवा दिया है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो कंप्लीट होने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ, आप लोगों से जो है एक शिकायत रहती है, आप वीडियो को अंत तक जरूर देख लेते हैं पर आप वीडियो को लाइक नहीं करते। अगर आप इस चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको भारत के किसी भी राज्य या केंद्र सरकार से संबंधित सरकारी नौकरी की अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके। फ्रेंड्स, इसका जो आप देख सकते हैं कुल नंबर ऑफ वैकेंसी चार प्रकार की आ चुकी है। Assistant director, senior consultant, consultant राजभाषा एंड इंटर्न्स। फ्रेंड्स, आप नंबर ऑफ पोस्ट भी यहाँ देख सकते हैं, इनकी टोटल जो पोस्टें हैं यहाँ दे रखी है इन्होंने। और आपका जो लास्ट डेट है इसको अप्लाई करने का वो यहाँ इन्होंने दे रखा है 18 जून से पहले आप जो है इसको अप्लाई करेंगे। और फ्रेंड्स, इसको अप्लाई आप केवल ईमेल के माध्यम से ही करेंगे, जो आपको बता दिया गया है। फ्रेंड्स, अभी बात करते हैं इसका जो एज लिमिट है, अगर आप मैक्सिमम 45 साल के हैं तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। फ्रेंड्स, इसमें जो है आपकी कोई भी किसी भी प्रकार की फीस नहीं लगेगी। आप मेल फीमेल कैंडिडेट्स जो भी हैं, ओबीसी जनरल, आपकी किसी भी प्रकार की कोई भी फीस नहीं लगेगी। और जैसा कि इसमें जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस है, अगर आपने किसी भी प्रकार की डिग्री कर रखी है या पोस्ट ग्रेड पोस्ट ग्रेजुएशन जो आपने कर रखा है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। चाहे आप कॉमर्स से हो, चाहे आप बीटेक, एमटेक या आर्ट्स से जो भी हैं, आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अभी बात करते हैं आपको अप्लाई करना कैसे है। तो फ्रेंड्स, आप केवल ईमेल के माध्यम से ऑनलाइन अप्लाई करेंगे। इन्होंने जो ईमेल आईडी दे रखी है आप इसको देख सकते हैं। बाकी इसका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है हमने हमारे टेलीग्राम ग्रुप में डाल दिया, आप वहां पर भी जाके चेक कर सकते हैं। या अप्लाई करने से पहले आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट को विजिट जरूर कर लें।
फ्रेंड्स, अभी बात करते हैं इसका जो सिलेक्शन प्रोसेस है वह आपका इंटरव्यू रहेगा। आप इसमें जो सिलेक्ट होंगे वह केवल इंटरव्यू के माध्यम से ही होंगे। फ्रेंड्स, इन्होंने यहाँ दे रखा है और इसके लिए आपको टी ए डी ए जो गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग जो इनके रूल्स होते हैं वो ये लागू कर देंगे आप पे। फ्रेंड्स, ऐसे ही सरकारी भर्ती से अपडेट लेने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें।